निकाय चुनाओं की जीत का जश्न कांग्रिस मना रही है पाइलेट ने मीडिया से बात्चीत करते हुए इसस सरकार और संगठन की जीत बताया पाइलेट ने कहा कि शहरिक शेत्रों में बीजेपी अपनी मजबूती की बात करती है लेकिन उसका भ्रह्म तूट चुका है वहीं उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी और वहां भी अन्य दलो से मिलकर कॉंग्रेस का बोड बनाएगी कि भारती जन्ता पार्टी उरंचास 49 जगे जांचुना हुए मात्र 6 जगों पर उनको बहमत हासिल हुआ है ये चुनाव सरकार के बनने के लगवा 11 मेने के बाद हो रहे है और लोकस्वा चुनाव में जहां भाजपा सभी सीटों बजीत कर गई थी आज शेरी छेत्र जो ब्रहम भारतिंदा बाटी को है कि शेरी छेत्र में बहुत मजबूत है आज वो ब्रहम निरनायक रूप से तूट गया है जन्दा ने कॉंग्रेस पार्टी की सरकार और कॉंग्रेस पार्टी के संगटन विचारधारा को संपूर आशरवाद दिया है एतिहासिक बहमत मिला है पिछले कई चुनावों में इतना बहमत कॉंग्रेस पार्टी को नहीं मिला 49 जगे चुनाव हुए वहाँ अधिकांज जगों पर स्पर्ष बहमत कॉंग्रेस पार्टी को मिला है काफी जगों पर कॉंग्रेस सबसे बड़ा दल बन कर उबरा है और 26 तारे को जब चुनाव होगा चेर पर्षन का और वाइस चेर्मेन का 27 तारे को मुझे पूरा विश्वास है कि सयोगी, पार्षद, निर्दलिये और सब लोग मिलकर कॉंग्रेस पार्टी का बोर्ड बनाए